हलो एंड वेलकम मैं हूँ अभिलाशा पाठक और हाजिर हूँ एक बाद फिर से लेके आपका पेवरिट शो रूबरू हमारे शो में हम हमेशा आपकी मुलाकात ऐसी ही शक्सियतों से कराते हैं जिसे आप धे सारे इंस्पिरेशन ले सके और आज जिस वुमिन इंटर्प्रियॉनर से हम आपको मिलवाने जा रहे हैं वो ना सिर्फ पेशे से डॉक्टर हैं बलकि बहुत ही कम समय में उनके हॉस्पिटल संड्राइज हॉस्पिटल ने काफी नाम कमा लिया है जी हां हम बात कर रहे हैं डॉक्टर निकिता त्रेहान की संड्राइज हॉस्पिटल जो लोगों के लिए आशा की किरन साबित हुआ है कहते हैं यहां इलाज कराने से जिन्दगी रौशन हो जाती है संड्राइज हॉस्पिटल में मरीज आते तो हैं अपनी धेरो बिमारियों के साथ लिखिन यहां के ट्रीट्मिंट के बाद एक नई सुबह उनका स्वागत करती है इस हॉस्पिटल की यह विशेश्टा है कि कही तरह की तक्नीकी के साथ यहां सर्जरी की जाती है जैसे लेप्रस्कोपी, थोरिकोस्कोपी, आर्थोस्कोपी और साइस्ट्रोस्कोपी अनुभावी और एक्सपर्ट डॉक्टरों की देख रेख और मश्वेरे से मरीज को एक नई जिन्दगी मिलती है पूरे एशिया में सन्राइज हॉस्पिटल की मिनिमली इन्वैसिव सर्जरी नमबर वन पर है लैप्रोस्कोपी और एंडोस्कोपी सर्जरी के एक्सेतर में ये हॉस्पिटल विश्रविख्यात है भारत से लेकर दूसरे देशों के मरीजों के लिए ये हॉस्पिटल एंडोस्कोपी सर्जरी और लैप्रोस्कोपी सर्जरी करता है Sunrise Hospital, Hernia Surgery और Laparoscopic Surgery में संबान प्राप्त कर चुका है देश विदेश में सरजरी के क्षेतर में इसने एक किर्तिमान स्थापित किया है पूरे एशिया के Medical Expert जो सरजरी के क्षेतर में प्रतिष्ठित अनभवी और क्वालिफाई है साथ ही यहां ऐसे गानेकॉलोजिस्ट और सरजर्ण है जो वर्ल्ड वाइड ट्रेंड है 2000 से जादा बेड़ वाले इस हॉस्पिटल में साधे 300 स्पेशलिस्ट और 5,000 स्टाफ है जो मरीजों की सेवा में 2400 घंटे तत पर रहते हैं संड्राइज हॉस्पिटल अपने आप में अकेला ऐसा हॉस्पिटल है जहां हर साल 10,000 से भी जादा मरीजों की दुर्वीन तकनीक से सरजरी की जाती है संड्राइज हॉस्पिटल की दिल्ली के अलावा कोचिन पलावारा टोंग, चंगाराम कुलंग, कन्हानगड, एलिपे सोलापुर और दुबई में भी ब्रांचेज है संड्राइज हॉस्पिटल के हर ब्रांच में इंटरनाशनल लेवल के लेटिस्ट मशीने हैं जिन से मरीजों का बहतरीन से बहतरीन इलाज किया जाता है संड्राइज हॉस्पिटल के डागनॉस्टिक सेंटर एक दिल्ली में और दो मुंबई में स्थित है Sunrise Hospital में बच्चे की डिलिवरी कराने के साथ-साथ गाइने से संबंधित सभी तरह की सरजरी की जाती है यह department डॉक्टर निकिता त्रेहान की देख रेख में काम करता है महिलाओं की डिलिवरी से संबंधित सभी जानकारियां गुप्त रखी जाती है trend midwives को ही नियुप्त किया जाता है जो patient को encourage करने के साथ-साथ support करे सभी labor room में NST machine और monitor लगे हुए हैं ताकि पेट में पल रहे बच्चे की जानकारी मिलती रहे serious patient को emergency में एक मिनट के भीतर cigerian unit के साथ shift किया जाता है इसके अलावा gynae laparoscopic surgery, general, minimal invasive और bariatric surgery, plastic and cosmetic surgery भी की जाती है साथ ही pediatric and nanotology का इलाज किया जाता है और orthopedics and sports medicine भी दी जाती है urology और dental care की भी सुविधाएं यहाँ उपलब्ध है Sunrise Hospital को surgery के एक शेतर में बिश्व विख्यात बनाने के पीछे एक ऐसी सोच है जो निरंतर काम कर रही है जी हाँ हम बात कर रहे हैं Sunrise Hospital की managing director निकिता त्रहान की डॉक्टर निकिता को obstetric gynecology और laparoscopy surgery में बहारत हासिल है उनका एक मात्र लक्ष है दीश की हर महिला को अपने स्वास्त के प्रती सजब कराना और उनमें जागरुकता फैलाना रूबरुचर रभी आपने थोड़ी दिल पहले को अपरेशन किया है और क्या ऑपरेशन किया है क्या आपने क्या केसे हैं अभी the last case which I operated on was total laparoscopic hysterectomy, मतलब बच्चे रानी जो है उसको दूरबीन द्वारा निकाला गया, ये केस में बहुत सारे रसॉलियां थी इस लेडी के, बहुत सारे फाइब्रोइट्स थे, तो इस लेडी का अभी हमने 20 weeks size uterus, 20 weeks means कि nearly 5 महिने का बच्चा जितना होता है उतना बड़ा रसॉली, मतलब रसॉली निकाला है दूरबीन से, और कलपेशन दिश्यार्ड हो के घर भी चरी जाएगी है अभी तक आपने कितने operations किये हैं और सबसे चालेंजिंग और इंट्रेस्टिंग केस कॉन सा था? अभी तक मैंने कुछ सारे साथ हजार operations कर लिये हैं दूरबीन से, सबसे चालेंजिंग और इंटर हो रहा है इसमें 3.9 kg निकाली निकाली है महिला में महिलां से जुड़ी बीमारियों में खास तोर पे जो गाईने प्रॉब्लम्स होते हैं उनमें हमारे देश में ज्यादा तर open surgery ही होती है इसके बारे में आप क्या कहीं निए? open surgery के सिरफ एक ही indication रह गए है अचके बिन में मेरे हिसनाब से बच्चा बार निकालने के लिए, cesarean के लिए, अगर नॉमल दिलिवरी नहीं गए उसके इलावा, open surgery is absolutely obsolete Indian medical standard को अगर हम बाहर से यह नि इंतरनेशनल standard से compare करें तो where do we lag behind, where are we right now? Indian medical standard एक बहुत ही अजीब सा वाद है बिकास देए लोटस अ इंडिया अगर आप साओ इंडिया में चले जाए तो तो मेडिकरी बहुत advanced है और नॉथ इंडिया में आजा है तो बहुत ही तिछ रहा है South India में 80% of surgeries are done by lapnoscopy North India में 80% of surgeries are done by open surgery Dr. बहुत प्यारी बात कही आपने की एक मरीज के लिए एक self-concern, डॉक्टर का होना बहुत जरूरी है आप से जाना चाहूंगे, you are a doctor as well as an entrepreneur ऐसे में किया कभी आपने पेशेंट को किसी और को रेपर किया कि better service के लिए मुझे किसी और के पास इसे भीज ना चाहिए बहुत बार ऐसा मैं और स्पेशली जब मैं सीख रही थी जब मैं शुरू मैं आया थी, अच्छे दस साल पेले, लाप्रिस्कोपिक ट्रेनिंग करके मैं मैं तेलोशिप दिया है, Dr. Hafiz Uraimann के अंदर in South India बहुत बार स्पेशली cancer cases, मैं शुरू मैं मेरा cancer में हाथ बिर्कुर सही नहीं था तो obviously वो learning curve के टाइम पे, I used to call Dr. Hafiz Dr. आप मानती है कि कई भार hospitals, marketing stunts की शिकार हो जाते हैं उन्हें कहा जाता है कि आप यही ब्रांड यूज कीजिए, इसी कंपनी से equipments आएंगे ऐसे में आप के हां क्या सिनेरियो है? इस की पुल्फरेज निकालने के लिए, again we've created another centralized system We have something called the HMS, Hospital Management System जो की हमारे सारे hospitals को लिंक करता है अब हमारे पास तारा Central Purchase है कोई भी Hospital अपने आप परचीस करें ने सकता 29 Purchase People are sitting in Cochin, which is the Central Hub and in Bombay जो आपकी Central Pharmacy Purchase करते हैं जो आपकी Central Pharmacy Purchase करते हैं जो आपकी Central Instruments Purchase करते हैं तो कोई भी कुछ यूस कर रही में सकता हमको जो भीया है जो मरी इसके लिए सही है वो सारे चाहें तो ये पॉचे इस देपार्मेंट अलग है तो कोई भी दॉक्तर अपने 5-A के लिए कुछ कर सकता हैं वो हमें राइट सी हिकाते हैं I want to know one thing, you're a doctor plus entrepreneur What's most challenging thing for you? I think the most difficult is balancing time with the family, with being a surgeon or administrative skills इस सारे चीजें बिन किदर शुरू होता है किदर खतम होता हमें पता हैं Aap किने sensitive or emotional हैं अपने patients' की प्रती? Very much I am in the next profession में सिर्फ अपने passion की वजा से आई हैं because I really care for my patients In fact, every patient I sit and counsel them for half an hour कि आपकी सर्जुरी एसी होगी आप एसे करेंगे ये सर्जुरी के बाद होगा I do my post-op around myself I have four juniors बद फिर भी मैं अहरेक पेशंट को खुद देखती हूं पेले भी, बाद में भी, सर्जुरी भी खुद करती हूं Because I feel that this is the ultimate trust अगर कोई patient in general anesthesia में मुझे trust करके अपनी life देता है तो उससे जादा वह मुझे कभी trust करी नहीं सकता कोई किसी और को trust नहीं कर सकता I cannot let that person down So for me, my patients are a priority Dr. Nikita से हमारी बातचीत जारी रहेगी हम यहां पर एक छोटे से break के लिए रुक रहे हैं आप कहीं मत जाएगा Break के बाद हम Sunrise Hospital का दौरा करेंगे Dr. Nikita हमारे साथ होंगी देखते रहेगे रूबरू Welcome back आप देख रहे हैं हमारा खास कारिकर्म रूबरू और हमें शक्तितरा इस बार भी हमारे साथ एक खास शक्सियत हैं और इस बार जो एंटर्प्रॉन हमारे साथ जोड़ी हैं वो एक महिला है Dr. Nikita रहार हमें ब्रेक से पहले उनसे उनके प्रोफेशन के बारे में जाना था और आए चलते हैं देखते हैं कि Sunrise Hospital में किस तरह से उनका दिन देखता हैं आए आए So we are on round now Yeah, we are on a post-operative round This is the first patient This patient underwent a laparoscopic I didn't know myomectomy yesterday Her uterine size was very big His uterus size was very big and the bleeding was very big He was four kids but he didn't have a child as you can see it was very big So we have a special surgery from Afghanistan His surgery successfully completed and today he is going to India and tomorrow he is going to Afghanistan So you can see that after a laparoscopy the same day the next day the patient is going to Afghanistan How many hours of flight are you in Afghanistan? Two hours Two hours of flight there is no problem but if someone wants to go to the US then there is no rope-tops Yes Ma'am I mean many people come to India for treatment What do you think we can give them the best service and how satisfied are you finding it? You can ask them I think they will answer better Yes Dr. Laira Our interpreter is Dr. Laira Tell us how are you feeling and how are you feeling and how are you feeling and how are you feeling It is very good It is normal Yes Everyone is happy in the family Everyone is happy We are happy We are very happy Dr. Laira and very thankful Thank you Dr. Nikita The passion of her is that you can get the best of your patients and their family when every patient is away from their pain will have to be very far from her This is today which was is which is in the evening from 4.58pm This is the patient who is full-time pregnant and the baby who had feet are up and cut-edge from the throat and we have been a 3-minute लगे वाद संवाइज में 24-hour anesthesia service है और pediatrician वगेरा सब उन्होंने अच्छे से से resuscitate कर लिया इसलिए we have a new rock star say hello as you can see the baby is absolutely fine and the baby's family is absolutely delighted this is what we work for यह हमारे special label delivery sweets है इन लेबर दिलिवरी sweets को British standards के according design किया लिया है जहां पे family को बैठने के लिए especially husband को बैठने के लिए एक जगा दी जाती है और यह लेबर दिलिवरी sweet इस परकार का है कि जहां पे मरीज यही आए यही deliver करे और यही से जाए कोई-कोई मरीज होते है जो थोड़ा दिर और रहना चाहते हैं तो उनको हम एक दिन के लिए भार shift करते हैं वरना यह बैग जो है यह बैग टोटली convert हो जाता है इन तो लेबर दिलिवरी बैग और यह जो आपको दिख रहा है यह सारे equipment जो भी आपको चाहिया होंगे एक नर्मल डिलिवरी के लिए सारा कुछ यही स्टॉक रहता है जैसे वह आपको पीछे लाइट दिखेगी वह यहां ही पे सारा कुछ स्टिच किया जा सकता है और यह सारे इंजेक्शन हो गयरा सब कुछ हम यही रखते हैं ताकि यह प्रपर फुली एक्विप्ट नर्मल डिलिवरी के लिए यह जगा है किसी भी तरह की कोई भी कॉंपलिकेशन साय तो कॉंपलिकेशन हो सकती है अगर नहीं अगर कोई ब्लीदिंग जादा है या सेजरीन के लिए शिफ्ट करना है यहां पे special monitors है हर एक बेड में हर एक चगा हर मरीज के लिए special monitors होते है यह monitor जो है यह baby monitor है including twins इसमें baby ki heart beat यह वो सब properly record होता है और हम लोग जैसे मैंने आपको कहा equipment पे कभी compromise नहीं करते है you can see that वहां पे baby receiving है और इसी के पास में एक nursery है जो की fully equipped with SLE 5000 ventilators from Wiproji और बाकी सब जो equipment में सोच सकते हैं वो सब nursery में equipped है और fully equipped staff दी है आयो मैं आपको nursery लिखाते है यह हमारा nursery है यह हमारा first nursery है जहां पे सिरफ mother feed करती है mothers को allowed नहीं होता इसके beyond यह feeding area है इसके beyond इसके beyond जो है यह हमारा main nursery जहां पे photo therapy सारे equipment ventilator सब कुछ है अगर बच्चे को कभी जौनर्स हो जाय तो उसके लिए बड़े बड़े hospitals में नहीं होता लेकिन हमारी standard अगर Sunrise का नाम लगा है तो वह standard care है lullaby warmers, ventilators सब कुछ है जैसे आपको बिख़ा है Philips के ventilators है SLE 5000 infant ventilator है So we are very passionate about our equipment And I could also see being a woman you have really given a special care to it there is a personal touch to it क्योंकि doctor खुद एक महिला है तो वह बहतर समझती है हरी को अरत का बच्चा उसकी कम्जोरी उता है And this is our special nursery staff Simol and Soumya They are very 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 good at baby care and to look after new born So I am really proud of my team because they really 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 look after babies with TLC How do you plan your day? So we have surgeries at 8 o'clock and usually I finish my surgeries by 2 o'clock In between, if there is a patient we go to see a patient in scrubs we go to see a patient After 2 o'clock we usually have patient appointments admin work and at 6 o'clock I call it a day because then it's family time So from 8 o'clock to 6 o'clock are my usual working hours and sometimes labouring patients and there are labouring patients and other patients because children can decide at home We are busy with them so I have 3 or 4 other assistants but there are high risk especially those who are conceived of me Infertility is my forte so infertility patients who are not conceived of me or who have miscarriages after 19 miscarriages and they have a healthy baby who have so precious babies I will deliver them It's a very hectic day and we are taking a short break and after the break we will immediately take a short break and after the break we will immediately know that if we get the strength and inspiration how can we become and how can we become and how can we become and how can we become Welcome back Welcome back and very welcome to our special work Roo Beru this is a show that we can get you with such people and today's guest is Nikita Trehan डॉक्टरी पेशी के अलावा एक सेक्सिस्फुल ड्रहनी भी और उनके घर पे बैठे हैं हम आईए पूरे परिवार के साथ मुलाकात करते हैं बहुत-बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे शो में अनुमय हम सबसे पहले में आपधी से जाना चाहूंगी के एक सास और फिर उसके बाद बहु वो जो ताइम था जब निकिता आपके घर आई हाव थे इंक्स मटेरलाइज़ कैसे आपने अपनी बहु को चुना इदर एक शाज की भाई की शादी थी शादी के लिए आई थी डेली उसने मुसे बंबे में में एम्डी सीट उसकी मिल गई थी उसको और शादी के लिए डेली आई के वेरे बेटे से मिली और शादी के लिए डेली आई के मेरे बेटे से मिली और शादी के लिए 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 मैं भूल मय रन्टर है ठाही हुड़ियर करिंगर streets कि अपने मैं लुझे हुड़ियर के अपड़ियर केस्चितर बेपट है कि हर एक चीज मैं बहुत अच्छी तरह करूं, बहुत काम्याभी से करूं, और बहुत डिडिकेट है इन लाइफ, तरह बहुत बेस्ट पाट अप्लीट मैं अपनी पोस्ट ग्रादुएशन, पेलोशिप, सब कुछ कर पाई, सिर्फ अपनी अपनी मदर अनलो की वज़ा से, My family support, my parents are also there, everybody is there, my husband is also there When professional women come to the house, the family wants us that she won't be giving us much time, did you miss some time? No, initially we spent a lot of time together, I think first one year, two years and I think that is the time when bonding, initially Gaurav was born after two years and by then, you know, she was like a daughter, I never used to like to introduce her as a daughter-in-law Your husband is not here, he is a busy person, so how do you discuss your work in quality time? Basically I am a workaholic and you have seen that I am very passionate about my work, so that you want to learn some tips and tricks, Kuch suggestions lehen hai, toh mom has been like I said an inspiration to me I am one of the very few blessed people, jidko chaar parents ka support ho, mere parents or mere, like I don't call them in-laws or anything I call them Bombay parents and Delhi parents So my Bombay parents support me in my Bombay ventures and my Delhi parents support me in my Delhi ventures Now Gaurav, you want to say something? Mama was saying and you were just about to say something, tell me Besides the work, she takes time out for me, like she takes me to adventure parks, she is very sporty person too Ah, tell me, tell me something about mama, jo hamai nahi malo After work also, she tells me at night, I tell her my secrets, she tells her to me Okay, so there is a mama and son friendship there na? Sharing secrets And what about papa? Dad, he is very busy, he comes back and he is at meetings most of the time He encourages me to study and to play I am a certified skydiver, scuba diver, all those things How did this shock happen? During your college days? I have always been very adventurous Skydiving was something which is fantastic I have jumped 11,000 feet from the sky Scuba diving, I am a certified paddy driver to a level 4 So, all these things are in your, you feel alive And another thing Anu man was telling me That one of them is hidden in his presence He sings very well So, who is your favourite singer? I love Mohit Chohan, I love his voice I think he has got a brilliant voice I am very excited and I think everyone is waiting here So, I'm done with him And I thought I found that only demonic voice So, since we see him today I don't know you can be the trick Without a farklı word ывать artist And I suppose He can be visão बूरिफुल, बूरिफुल, नाइस सुरी ले नोट पर ही आप से पूछना चाहरी हूं कि और फीचर में आपके क्या प्लान से क्या प्लान से क्या आप एक्स्प्लोर करना चाहती है आपने काला कि मैंने लगबग सब कुछ किया है मेरा एक ही द्रीम है Standardized Health के जो ये 80-20 ratio है 80% open surgery, 20% laparoscopy I want कि हम वो change करें और इस उल्टावस का 80% laparoscopic surgery 20% open surgery So we want कि हम जितना control कर सकें अभी हमारे 3000 beds है next 2 years में it will be 5000 beds but ये सारे bed strength हमारी that is to give quality care वो कही compromise नहीं नहीं and that I only wish to God that He gives us that strength to do it Okay Gaurav, आप ममी का परस्यो करना चाहेंगी या पापा का? किसी का भी नहीं I am happy with both क्या बना चाहेंगे आपी रखेंगी? I want to become a doctor So I think mama has inspired you a lot Yeah Most of the time कहलते हो आप ममी के सार? Yeah और जीत का कौन है Mom Mom अभी के जनरेशन को एक different parenting चाहे You want to say something about that? जब आप अच्छा value system अच्छे संस्कार देंगे अपने बच्चे को और उसको बताएंगे right or wrong क्या होता है तो बच्चा से wrong क्यों choose करेगा इतनी तो मतलब शमता अपने बच्चे पे और इतना विश्वास अपने बच्चे पे हमें भी रखना है कोई भी गलत प्रोफेशन में आप जाओगे किसी और को खुश करने के लिए तो ना तो अप उसको खुश कर सकोगे ना अपने आपको तो पहले अपने आपको खुश करेगे बहुत अच्छा लगा आप लोगों से मिलकर ये बाती करके और हमेशा ये अच्छे पलों की तरह हमारे जहन में ताजा रहेंगी और हम यही इश्वर से प्रात्ना करेंगे कि ये खुशी ये जो कॉडिनेशन है आप लोगों के बीच में ये जो वांत है वो हमेशा बना रहे और इसी दुआ के साथ हम शुक्रिया आदा करना चाहते हैं बहुत बहुत शुक्रिया ये थी डॉक्टर निकिता त्रेहान जिन्होंने अपने प्रोफेशन को और परसनल लाइट को इतने बहतेरी इंधन से बैलेंस किया है कि आज हर महिला ये सोच रही होगी कि हम भी ऐसा कर सकते हैं जरूरत है थोड़े से साथ की और हाँ बड़ो क्या शुर्वाद की किसी सोच के साथ हम आज आपसे विदा ले रहे हैं अगले बार किसी ऐसी ही शक्सियत से आपके मुलाकात करवाएंगे तब तक रखिए अपना ख्यालों देखते रही रूबरूप राओ बार किसी साथ हम अवाम साथ के साथ के साल